Good morning friends, स्वागत है आप सभी का Vaani Career's Point में। आज का हमारा टॉपिक है syllabus of work order. आज syllabus of work order के MCQ solve करेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 पर है syllabus of work order under defence production published by option A government of India finance department, option B DGQA, option C ministry of defence, option D PCA factory Kolkata. तो syllabus of work order जो डिफेंस प्रोडक्शन के लिए पब्लिश किया जाता है वो कौन पब्लिश करता है? PCA factory Kolkata के द्वारा पब्लिश किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 01 का आंसर क्या होगा आपका? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 02 पर, number of work order reconstitute for fixed overhead charges. Option A 71, option B 89, option C 18, option D 70। Syllabus of work order जो 2016 में रिवाइज किया गया था उसके अंतर्गत जो फिक्स ओवरहेड है 01 सीरीज, उसमें कितने वर्क ऑर्डर्स हैं? टोटल 71। क्वेश्चन नंबर 02 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए 71। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 03 पर, what is the serial code number for manufacture of components for accept order? Option A 40, option B 41, option C 51, option D 70। तो जो एक्सेप्ट ऑर्डर के लिए, एक्सेप्ट सिस्टम के लिए मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है उसका सीरियल कोड क्या है? 40। क्वेश्चन नंबर 03 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए 40। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 04 पर, what is the serial code number for expenditure in respect of National Cadet Corporation Organisation? NCC के लिए सीरियल कोड क्या यूज किया जाता है? ऑप्शन ए है 40, ऑप्शन बी है 41, ऑप्शन सी है 51, ऑप्शन डी 70। तो NCC के लिए सीरियल कोड 51 यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 04 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी 51। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 05 पर, what is the serial code number for manufacturing of PPL items? Option A 40, option B 41, option C 51, option D 70। तो मैन्युफैक्चरिंग ऑफ PPL items के लिए सीरियल कोड कौन सा यूज किया जाता है? 41। क्वेश्चन नंबर 05 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी 41। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 06 पर, what is the serial code number for payment issue to private civil indenters? Option A 80, option B 41, option C 51, option D 70। Private civil indenters के लिए जो पेमेंट इशू किया जाता है उसके लिए सीरियल कोड कौन सा यूज किया जाता है? 80। क्वेश्चन नंबर 06 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए 80।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 07 पर, what is the serial code number for payment service for all foreign government export? Option A 84, option B 90, option C 51, option D 70। तो जो फॉरेन गवर्नमेंट एक्सपोर्ट के लिए पेमेंट सर्विस यूज किया जाता है उसका सीरियल कोड क्या होता है? 84। क्वेश्चन नंबर 07 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए, 84। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 08, the work order number used for government contribution to new pension scheme. Option A 01/00021/00, option B है 01/10013/00, option C है 01/00013/00, option D है 01/00024/00। जो NPS है न्यू पेंशन स्कीम, उसके अंतर्गत जो कंट्रीब्यूशन किया जाता है गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन, उसका वर्क ऑर्डर नंबर क्या है? 01/10013/00। क्वेश्चन नंबर 08 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 09 पर, what is the serial code number for payment service for air force? Option A 90, option B 94, option C 85, option D 70। तो एयरफोर्स के लिए जो पेमेंट सर्विस है उसके लिए सीरियल कोड कौन सा यूज किया जाता है? 85। क्वेश्चन नंबर 9 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी, 85। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10 पर, the work order number used for depreciation charges on capital assets other than building and machinery. Option A है 01/00021/00, option B है 01/00018/00, option C 01/00013/00, option D है 01/00024/00। तो डिप्रिसिएशन चार्जेस कैपिटल एसेट्स जो बिल्डिंग और मशीनरी के अलावा होते हैं उनके लिए वर्क ऑर्डर नंबर कौन सा आता है? 01/00018/00। क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11 पर, what is the serial code number for payment services for navy? Option A 90, option B 94, option C 86, option D 85। तो payment service of for navy के लिए सीरियल कोड नंबर कौन सा यूज किया जाता है? 86। क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी, 86।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12 पर, the work order number used for depreciation of machinery under capital grant and RR grant. Option A है 01/00018/00, option B है 01/00034/00, option C है 01/00032/00, option D है 01/00024/00। मशीन का जो डिप्रिसिएशन होता है उसे कैपिटल ग्रांट और आरआर ग्रांट के अंतर्गत उसका वर्क ऑर्डर नंबर क्या होता है? 01/00034/00। क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी, 01/00034/00। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13 पर, what is the serial code number for payment services to the R&D organisation DRDO? Option A है 87, ऑप्शन बी है 94, ऑप्शन सी 85, ऑप्शन डी 70। तो DRDO के लिए DRDO defence research and development organisation के लिए जो R&D organisations रहता है उसके लिए जो पेमेंट सर्विसेज रहती है उसके लिए सीरियल कोड कौन सा यूज किया जाता है? 87। क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए, 87। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14 पर, the work order number used for issue of free sample against trade tender inquiries from export quotation. Option A 01/10035/00, option B है 01/00034/00, ऑप्शन सी है 01/00032/00, ऑप्शन डी है 01/00024/00। तो एक्सपोर्ट के लिए जो टेंडर इंक्वायरी होती है उसके लिए जो फ्री सैंपल प्रदान किया जाता है उसके लिए वर्क ऑर्डर नंबर कौन सा यूज किया जाता है? 01/10035/00। क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 पर, what is the serial code number for payment services for MES military engineering services? Option A है 89, option B 94, option C 85, option D है 70। तो MES military engineering services के लिए जो पेमेंट सर्विसेज है उसके लिए सीरियल कोड कौन सा यूज किया जाता है? 89। क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 पर, what is the serial code number for payment services to ministry of home affairs MHA? Option A है 92, ऑप्शन बी है 94, ऑप्शन सी है 93, ऑप्शन डी है 90। Ministry of home affairs MHA के लिए जो पेमेंट सर्विसेज के लिए सीरियल कोड यूज किया जाता है उसका सीरियल कोड क्या है? 93। क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी, 93।
Next question है क्वेश्चन नंबर 17 पर, what is the serial code number for payment services to other defence department other than army, navy, air force, MES, DRDO, DGQA, DGNAI, DGAQA? Option A 90, option B है 94, ऑप्शन सी है 92, ऑप्शन डी है 70। तो अदर डिफेंस डिपार्टमेंट के लिए जो पेमेंट सर्विसेज रहती है उसका सीरियल कोड क्या है? 92। क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी, 92। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 पर, transportation charges is booked under revised work order number. Option A 01/44006/00, option B है 02/40009/00, ऑप्शन सी है 01/40006/00, ऑप्शन डी है 02/40006/00। तो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस को बुक करने के लिए जो आपका syllabus of work order है 2016 में रिवाइज किया गया था, उसके अकॉर्डिंग उसके लिए कौन सा वर्क ऑर्डर नंबर यूज किया जाता है? 02/40006/00। क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 पर, what is the serial code number for payment services to the inspection organisation under DGQA, DGNAI, DGAQA etcetera? Option A 88, option B है 92, ऑप्शन सी है 85, ऑप्शन डी में है 70। तो जो इंस्पेक्शन ऑर्गेनाइजेशन है DGQA, DGNAI, DGAQA, उनके लिए पेमेंट सर्विसेज के लिए सीरियल कोड नंबर कौन सा यूज किया जाता है? 88। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए, 88। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20 पर, the work order series containing the capital services is option A 01, option B 02, option C 03, option D 04। Syllabus of work order 2016 जब रिवाइज किया गया था उसके अकॉर्डिंग कैपिटल सर्विसेज के लिए जो वर्क ऑर्डर है वो कौन सा यूज किया जाता है? 04 सीरीज। क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी, 04। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21 पर, for inter factory demands which form of extract is used? Option A class 1, option B class 2, option C class 3, option D class 4। Inter factory demand IFD के लिए कौन सा एक्सट्रैक्ट यूज किया जाता है? Class third. Question number 21 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? C, class third.
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 पर, the 03 series process material of work order has been deleted and replaced by dash new work orders. Option A 13, option B 11, option C 24, option D 18। तो जो syllabus of work order 2016 के पहले था 03 सीरीज प्रोसेस मटेरियल के लिए जो यूज किया जाता है, उससे डिलीट करके 2016 में 11 नए वर्क ऑर्डर प्रदान किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी 11। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23 पर, the organisation of PCA factory was revised last syllabus of work order part 1 on. PCA option है A 1997, option B 1987, option C 2016, option D 1979। Syllabus of work order जो पीसीए फैक्ट्री कोलकाता के द्वारा पब्लिश किया जाता है उसे लास्ट रिवाइज कब किया गया था? 2016 में। क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी 2016। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24 पर, what is the serial code number for payment services to the CRPF, BSF, ITBP, NSG, CISF? Option A 87, option B 94, option C 85, option D है 93। तो CRPF, BSF, ITBP, NSG और CISF के लिए जो पेमेंट सर्विसेज यूज की जाती है उसका सीरियल कोड क्या होता है? 93। क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी 93। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25 पर, how many digits containing the work order number? Option A 5, option B 10, option C 11, option D 9। तो वर्क ऑर्डर नंबर कितने डिजिट्स का होता है? 9 डिजिट्स का। क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी 9। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 पर, the last two digits of work order number denote as. Option A classification of work, option B main serial number, option C section code, option D warrant office. Work order number का जो लास्ट टू डिजिट्स रहता है वो क्या डिनोट करता है? सेक्शन कोड को। क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? C section code. Next question है क्वेश्चन नंबर 27 पर, the revised edition of syllabus of work order part 1 2016 is published. This comes into the effect from option A 1 April 2014, option B है 1 अप्रैल 2016, ऑप्शन सी है 31 March 2016, option D 31 March 2014। Syllabus of work order जो 2016 में रिवाइज करके पब्लिश किया गया था वो है कब इफेक्ट में आया? 1 अप्रैल 2016 से। क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी 1 अप्रैल 2016।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28 पर, central component store at gun carriage factory Jabalpur, number 10 instead of dash as the first two digits will denote the work order serial. Option A 11, option B 12, option C 13, option D 14. Question number 28 का आंसर क्या है? सी 13। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 पर, in work order series 01 and 02 the fifth digit third digit of main number indicates as credit when. Option A 1, option B 0, option C both 1 and 0, option D none of these. तो जो वर्क ऑर्डर 01 और 02 होते हैं, फिक्स ओवरहेड और वेरिएबल ओवरहेड, उसका जो फिफ्थ डिजिट है या मेन नंबर जो होते हैं उसकी जो थर्ड डिजिट्स है, यदि वहाँ पे 1 है तो वो क्या प्रदर्शित करता है? क्रेडिट, और 0 डेबिट। क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30 पर, the numerical code number assigned to each kind of expenditure incurred or work undertaken in a factory is known as. Option A warrant number, option B ledger folio number, option C work order number, option D है option A and C. Factory के अंदर जो भी एक्सपेंडिचर होते हैं उन्हें एक न्यूमेरिकल कोड के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, उसे क्या बोला जाता है? Work order number. Question number 30 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? C work order number. Question number 31 पर है the series for fixed overhead charges. Option A है 02, option B 01, option C 03, option D 04। Fix overhead charges के लिए कौन सा सीरीज यूज किया जाता है? 01। क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? B 01। Next question है क्वेश्चन नंबर 32 पर, the work order series number 87 denotes expenses for. Option A payment services for air force, option B है payment services for navy, option C है payment services to the R&D organisation DRDO, option D है पेमेंट सर्विसेज फॉर आर्मी। तो सीरियल कोड 87 जो वर्क ऑर्डर का है वो किसके लिए यूज किया जाता है? Payment services to the R&D research and development organisation DRDO, defence research and development organisation के लिए। क्वेश्चन नंबर 32 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33 पर, pay and allowances including DA, HRA and TA paid to GOs and NGOs should be booked to the this work order. Option A 02/4x04/00, option B है 01/4x07/00, option C है 02/4x07/00, option D है 01/4x04/00। तो जीओ एनजीओ का जो पे एंड अलाउंसेस होता है DA, HRA, NTA सभी को इंक्लूड करके उनके लिए कौन सा वर्क ऑर्डर नंबर यूज किया जाता है? 01/4x04/00। क्वेश्चन नंबर 33 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34 पर, indent is issued by option A ordnance factory board, option B army, option C GM to the production section, option D production planning and control section. तो इंडेंट किसके द्वारा इशू किया जाता है? आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 34 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? B, army. Next question है क्वेश्चन नंबर 35 का, eighth digit. Question number 35 पर है eighth digit in warrant number indicate, option A main warrant, option B sub warrant, option C type of warrant, option D none of these. तो जो वारंट का एट्थ डिजिट रहता है वह क्या प्रदर्शित करता है? टाइप ऑफ वारंट को। क्वेश्चन नंबर 35 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? C, type of warrant. Next question है क्वेश्चन नंबर 36 पर, under except system warrants are issued against, option A 40 series of work order, option B है 41 series of work order, option C है 44 series of work order, option D है 48 सीरीज ऑफ वर्क ऑर्डर। जो अंडर एक्सेप्ट सिस्टम के अंतर्गत वारंट इशू किया जाता है वो 40 सीरीज ऑफ वर्क ऑर्डर के अंतर्गत इशू किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 36 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? A, 40 series of work order. Next question है क्वेश्चन नंबर 37 पर, for payment services for army series of work order used is, option A 01, option B 02, option C 70, option D 90। तो आर्मी के लिए जो पेमेंट सर्विसेज होती है उसके लिए कौन सा वर्क ऑर्डर यूज किया जाता है? 90। क्वेश्चन नंबर 37 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? D, 90, 90। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38 पर, work order 01 and 02 series consist of, option A 5 digits, option B 9 digits, option C 10 digits, option D 14 digits. तो fix overhead 01, variable overhead 02 कितने डिजिट्स के होते हैं? 9 डिजिट्स के। क्वेश्चन नंबर 38 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? B, 9 digits.
Next question है क्वेश्चन नंबर 39 पर, 01 series of work orders represents, option A fixed overhead, option B variable overheads, option C direct material, option D indirect material. तो 01 सीरीज जो रहती है वर्क ऑर्डर की वो किसे प्रदर्शित करती है? फिक्स्ड ओवरहेड को। क्वेश्चन नंबर 39 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? A, fixed overhead. Next question है क्वेश्चन नंबर 40 पर, last two digits of the work order number indicate, option A section code, option B factory code, option C work code, option D customer code. तो जो वर्क ऑर्डर नंबर रहते हैं उसके जो लास्ट टू डिजिट है वो क्या शुद्ध प्रदर्शित करती है? सेक्शन कोड को। क्वेश्चन नंबर 40 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? A, section code. Okay friends, आगे क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट क्लासेस में सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए गुड डे, thanks.